तो इससे पहले दो वीडियो में लगातार हम लोग सीखे हैं रासायनिक समीकरण को बनाना। आज यह रासायनिक समीकरण बनाने का तीसरा वीडियो होगा। यदि आप वो दो वीडियो नहीं देखे हैं तो उस दो वीडियो को देख करके आए। ये हमारा मानना है कि आपको थोड़ा सा भी कहीं प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं अम्ल और भस्म के साथ अभिक्रिया, यानी अम्ल और भस्म, अम्ल और भस्म है ना, अम्ल और कौन सा भस्म के बीच अभिक्रिया सीखेंगे, इसका समीकरण लिखेंगे हम लोग। तो अम्ल जो है इसके कुछ उदाहरण यहाँ दे देते हैं, आपको पहले से भी मालूम होगा, मालूम है तो और अच्छी बात है, नहीं मालूम है तो इसका जानकारी रखें। यहाँ HCl हमने लिखा है, HCl मतलब हाइड्रोक्लोरिक अम्ल होता है, HNO3 मतलब नाइट्रिक अम्ल होता है, H2CO3 मतलब कार्बोनिक अम्ल होता है, है ना, H2SO4 sulphuric अम्ल होता है, H2SO4 क्या होता है, सल्फ्यूरिक अम्ल होता है, H3BO3 boric अम्ल होता है, CH3COOH एसिटिक अम्ल होता है। ऐसे बहुत सारे अम्ल हैं, लेकिन कुछ अम्ल का उदाहरण आपको यहाँ दे दिया गया, ठीक है। अब कुछ भस्म का उदाहरण यहाँ डाल देते हैं। NaOH सोडियम हाइड्रोक्साइड या कास्टिक सोडा बोल सकते हैं, KOH पोटेशियम हाइड्रोक्साइड या कास्टिक पोटास बोल सकते हैं, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड इसको आप बुझा हुआ चूना भी बोल सकते हैं। ऐसे अनेक भस्म होते हैं। Magnesium hydroxide, milk of magnesia भी इसको बोला जा सकता है, है ना। इसका सबसे खास बात क्या है कि जितने भस्म होंगे सब में OH होंगे, सब में हाइड्रोक्साइड आयन उपस्थित रहेगा ही रहेगा जितना भस्म होगा। और जितने अम्ल होंगे सब में H आयन होता है, सब में H आयन होता है। आप यदि इससे पहले पढ़े होंगे टेंथ क्लास में तो उसमें पढ़े होंगे कि अम्ल का स्वाद खट्टा होता है, भस्म का स्वाद कड़वा होता है, अम्ल का पीएच मान सात से कम होता है, भस्म का पीएच मान सात से अधिक होता है। और जल में विलेय भस्म को क्षार कहते हैं, भस्म को आप क्षार भी बोल सकते हैं, भस्म को और क्या बोल सकते हैं, क्षार, है ना। भस्म को क्या बोल सकते हैं, क्षार। कोई बोल दे कि अम्लीयता का पीएच मान सात से कम, क्षारीयता का पीएच मान सात से अधिक। एक बार ऐसा होता है घर में कोई बच्चा छरिया जाता है, अब इसका मतलब नहीं कि उस क्षारीयता हो गया पीएच मान सात से अधिक हो गया, वो कोई अम्ल भस्म थोड़ी ना है, है ना। इसको जानकारी रखना आप सबको। और यदि इसका जानकारी रखते हैं तो इक्वेशन सिखाने का काम तो हमारा है ना। तो आप देखो यहाँ कोई अम्ल इसमें से हम लिख लेते हैं, कोई भी अम्ल जैसे कि HCl है, और कोई भी भस्म जैसे कि CaOH का होल ट्वाइज है।
है ना, एच एन ओ थ्री अम्ल है ये, और, और क्या, और कोई भस्म जैसे एन ए ओ एच भस्म है। और भी कोई ले लेते हैं जैसे H two S O four, H two S O four sulphuric अम्ल, सल्फ्यूरिक अम्ल का अभिक्रिया किसके साथ, किसी भस्म के साथ, कोई भी भस्म, एम जी ओ एच का होल टू एच, है ना, इसको भी रख लेते हैं, इसे क्यों छोड़ देंगे, C H three C double O H और प्लस कोई भस्म ले लेते हैं एन ए ओ एच। अब इसके साथ अभिक्रिया कराना है और आपको बताना है कि किस प्रकार से इसको बनाएंगे। इक्वेशन में सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज है, जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है, है ना, वह क्या है कि संयोजकता मालूम होना चाहिए। इसमें सबका संयोजकता जो है आप इसी में से चीटिंग कर सकते हैं, नहीं याद होगा फिर भी वो कैसे, तो यहाँ देखो एच का संयोजकता एक होता है, सबको पता है, इतना तो मालूम होना चाहिए। एच का संयोजकता एक होता है, हाँ, एच के साथ यहाँ कोई अंक नहीं है, इसका मतलब Cl का भी एक है। एच का संयोजकता एक होता है, यहाँ कोई अंक नहीं है, यानी NO3 का भी एक है संयोजकता। एच का संयोजकता तो एक होता है, यहाँ दो है, यहाँ कौन सा संख्या है, दो है, इसका मतलब CO3 का संयोजकता दो होता है, है कि नहीं। यहाँ H का संयोजकता एक होगा, H का एक होता ही है, फिक्स है, H का हाइड्रोजन का संयोजकता एक होता है। ये बात आप पृथ्वी पर पढ़ो, पृथ्वी पर ही पढ़ोगे, बाहर कहाँ पढ़ोगे, चलो कोई बात नहीं। तो यहाँ H का संयोजकता एक होगा और H के साथ दो है, इसका मतलब सल्फेट का संयोजकता दो होता है। कितना आसान ट्रिक है ये। H का संयोजकता एक, H के साथ तीन है, यानी BO3 का संयोजकता, BO3 ion है ना ये सब, इसका संयोजकता तीन होता है। इसमें H इस साइड है, H के साथ कोई अंक नहीं है, इसका मतलब इसका भी संयोजकता एक होता है। और इधर भी देख लेते हैं, OH का संयोजकता एक होता है, और OH में कोई अंक नहीं दिया गया है, यानी Na का भी संयोजकता एक होगा। OH का एक होता है, K का भी एक होगा। OH का एक होता है, OH का फिक्स है, जिसे H का एक होता है, OH का भी एक होता है। अब OH को घेर के दो लिखा गया है, इसका मतलब यह जो दो है किसका संयोजकता है, कैल्शियम का। यहाँ भी OH के साथ दो लिखा गया है, यानी यह किसका संयोजकता है, मैग्नीशियम का है। तो संयोजकता भी उसी में से निकल सकता है। चलिए इसको साइड कर देते हैं, ये मारेंगे मैजिक इसमें, ये रहा जादू। इस जादू से यह धीरे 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 छोटा हो गया, काफी छोटा नहीं हो जाए। चलिए हो गया।
कंप्लीट। अब अभिक्रिया कैसे होगा? इस सब में धातु है, इस सब में जितना भस्म है सब में धातु है, सब आयनिक यौगिक होते हैं, टोटल के टोटल आयनिक यौगिक। आयनिक यौगिक का व्यवहार क्या है कि आयन में टूटेगा, आयन में सब क्या होगा? टूटेगा, सब आयन में टूटेगा। जैसे कि यहाँ सी ए प्लस में होगा, धातु जो भी होता है धन आयन होता है, ओ एच माइनस में होगा। इसमें का प्लस इसके माइनस के साथ अभिक्रिया करेगा। कभी भी प्लस का डिमांड किसका होता है? माइनस का, यानी धन आयन का डिमांड किसका? ऋण आयन का होता है। डिमांड यानी मांग, है ना। धन आयन किसके साथ रहना चाहेगा? ऋण आयन के साथ। इसमें धन आयन कौन सा है? सी ए है। इसमें ऋण आयन कौन है? सी एल है। सी ए किसके साथ? सी एल के साथ। सी ए का संयोजकता दो होता है और सी एल का एक होता है। क्या बनाएगा ये? C A C L A two. ये कैसे हो गया? तो आपको बताया गया है कि सी ए का संयोजकता दो है, सी एल का एक है, ये क्रॉस करेगा, ये अपना संयोजकता इसको दे देगा, वो अपना वाला इसको दे देगा। क्या बनाएगा? सी ए सी एल टू। इसके बाद इसमें देखो कि यहाँ एच है और ओ एच है, यह आपस में जब अभिक्रिया करेगा तो कौन सा यौगिक बनाएगा? एच टू ओ बनाएगा। यही कंडीशन सबके साथ लागू होता है, यही कंडीशन। यहाँ एन ए धन आयन अलग हो जाएगा, एन ओ थ्री के साथ अभिक्रिया करेगा, N A N O three बनाएगा। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि एन ए का भी संयोजकता एक, एन ओ थ्री का भी एक, और यहाँ ओ एच किसके साथ? एच के साथ। क्या बना देगा? एच टू ओ बना देगा। क्या बना दिया ये? एच टू ओ बना दिया, है ना। चलिए ऐसे ही यहाँ देखिए एम जी धन आयन है, इसमें का ऋण आयन एस ओ फोर है, M G S O four के साथ, यानी यह क्या बनाने वाला है? तो M G S O four बनाने वाला है, क्योंकि एम जी का दो होता है, एस ओ फोर का दो, दो से दो क्रॉस कर गया। अब इसके बाद ओ एच किसके साथ? एच के साथ। क्या बना देगा ये? H two O, H two O होगा। यानी कभी भी आप अम्ल की अभिक्रिया भस्म के साथ कराते हैं तो किसका निर्माण होता है? लवण और जल का। लवण और किसका? जल का। और लवण का भी पीएच मान सात, जल का भी पीएच मान सात, इसलिए इसको बोलते हैं उदासीनीकरण अभिक्रिया, है ना। जिसे आपको बताए थे ना कि अम्ल का पीएच मान सात से कम, भस्म का पीएच मान सात से अधिक। जब आपस में अभिक्रिया किया, लवण बना और जल बना, लवण का भी पीएच मान सात और जल का भी पीएच मान सात, यानी ये हो गया उदासीन, इसलिए इसको कहते हैं उदासीनीकरण अभिक्रिया। और भी एक इक्वेशन है, इसको भी देख लेते हैं। इसमें दो भाग कौन कौन से होंगे? C H three C double O और एच, और इसके बाद इसमें दो भाग होंगे एन ए और ओ एच। धन आयन इसमें का कौन सा होगा? सोडियम, ऋण आयन के साथ।
धन आयन किसके साथ? ऋण आयन के साथ। यह क्या बनाने वाला है? Sodium acetate. Sodium acetate. संयोजकता निकालने के बारे में आपको बात पहले से ही बताए थे कि यहाँ OH का संयोजकता एक है, इसके साथ कोई अंक नहीं लिखा गया। इसके इसका मतलब यह है कि Na का भी एक होगा। यहाँ H के साथ कोई अंक नहीं है, इसका मतलब इसका भी संयोजकता एक होता है। तो ये सोडियम एसीटेट बनाया और यहाँ से OH जो है H के साथ क्या बनाने वाला है? H2O। तो इस तीसरे वीडियो में आपको सिखा दिया गया कि अम्ल का अभिक्रिया भस्म के साथ किस प्रकार से होता है, किस तरह से यौगिक बनता है। यदि आपको इसके बाद भी एक क्वेश्चन सीखना है तो फिर से कमेंट करें। इसके बाद हम चौथा वीडियो लेकर के आएंगे जिसमें अब धातु की अभिक्रिया जो होगा तनु अम्ल और सांद्र अम्ल के साथ किस प्रकार से होता है उसके बारे में आपको जानकारी दिया जाएगा। धन्यवाद।